प्लांटे बारे बात करने वाली हूं यह एक और्नमेंटल प्लांट है पैरेनेर प्लांटे सालों साल आपकी गार्डन में बना रहता है और खुबसूरती बिखेड़ता रहता है यह बहुत ही गुड लुकिंग प्लांट है आपको भी बहुत अच्छा लग रहा होगा क्यूं और इस प्लांट का नाम है ड्रेसीना गोल्डन मिल्की प्लांट इस नाम से इसे जानते हैं क्योंकि यह ड्रेसीना की एक वराइटी है और इसकी लीप पे कुछ इस तरह से वाइट वाइट डॉट होते हैं इसलिए से ड्रेसीना गोल्डन मिल्की प्लांट बूला जाता है वै प्लांट इंडोर भी चलता है और आउट्डोर भी चलता है दोनों ही कंडिशन में इसकी सनलाइट की नीट को समझना पड़ता है आगे इस टॉपिक पर बात करूंगी जो मैं इस प्लांट से रिलेड़े पूरी जानकारी मिलेगी तो वीडियो को एंड तक देकर पूरी प्लांट देखिए कितना हेल्दी है बिक साइज का हो गया है और इसे मैंने औली एट इंच के पॉर्ट में लगाया है तो अच्छी सी ग्रोथ कर रहा है तो मैं इसकी जो ग्रोथ सीक्रेट है ना हेल्दी ग्रोथ की वही इस वीडियो में आप लोगों से शेर करने वाली थी मेरे चनल पर इसकी रिपोर्टिंग की वीडियो अपलोड है आप उसे भी देख सकते हैं डिस्किप्शन में लिंक भी देदूंगी और ड्रेसीना मिल्की प्लांट रिपोर्टिंग की नाम से भी आप मेरे चनल पर उसे सर्च करके देख सकते हैं कमप्लीट मैंने शो किया था उसमें कि इसको कैसल सॉल मिख्षा दिया था, कैसे इसके रूस थे, रूट बाउंड हो गया था, तो मैंने कैसे इसे रिपोर्ट किया था, तो वो वीडियो भी आप देखना चाहें, तो देख सकते हैं, आज मैं इसकी समर केर बताऊंगी, कमप् करेंगे, तो कई सारी वीडियो आपको मिल जाएगी, जिसे देखकर आप भी अपने गार्डन में कुछ प्लांट ड्रेजिना के एड कर सकते हैं, तो इस प्लांट की किया मैं कैसे गरती हूं, जब मैंने इसकी रिपोर्टिंग की वीडियो बनाई थी, तो उसमें तो मैंने स्वाइल मिक्षेर आपको दिखाया था कि कैसा स्वाइल मिक्षेर लेके में से रिपोर्ट कर रही हूं, उसी की वज़ा से अच्छा स्वाइल मिक्षेर होने की वज़ा से प्लांट ने इतनी अच्छी ग्रोथ किया, क्या स्वाइल मिक्षेर बनाया था वो मैं आपको बता तो इस तरह से स्वाइल मिशे बना के प्लांट को रिपोट करना होता है जब भी आप किसी भी तरह का प्लांट रिपोट करते हैं तो इसमें नीम खली पाउडर एट करना बहुत जरूरी है ताकि रिपोर्टिंग के समय प्लांट अच्छे से से सैट हो जाए उसमें कोई स्टार्टिंग से 2-4 घंटे की सनलाइट देते हैं तो भी यह वेयर कर लेता है और अच्छी सी ग्रोथ करता रहता है और अगर स्टार्टिंग साप इसे इंडारिक ब्राइट सनलाइट में रखना चाहते हैं तो उस कंडिशन में भी यह ग्रोथ करता है तो दोनों तरह से सब्सक्राइब भी यह अगर आपने से ज्यादा लो लाइट में रख दिया या बिलकुल इंडोर अर्ट इंडोर अर्ध इसे ब्राइट भी नामल थी हो तो क्या होगा इसमें ऐसा मुल्टी कलर बनी के नहीं आएगा सिर्फ ज्यादा ग्रिश लोक ये यह इस लोगा यह प्ल मिलने वाला है तो जैसा मेरे प्लांट का लुक है ऐसा चाहते हैं तो दो तीन घंटे की डारिक सनलाइट देनी है चाहे मौनिंग चाहे इवनिंग की तभी आपको इतना ब्यूटिफुल लुक देगा तो इस तरह से आप प्लांट की जो सनलाइट की नीड है उसे पूरा कर सक है तो अगर आपने से आउट साइड डारेक्शन लाइट में रखा है तो हपते में दो बार शावर दे देंगे तो प्लांट क्लीन भी रहता है और उस पे जो गर्मी की धूप है ना और जो इतनी स्कॉर्जिंग होती है उससे भी काफी रिलेक्स मिल जाता है तो इस तरह से समर चीज़ें में आप इसमें शावर दे सकते हैं विंटर में इसकी नहीं होती है विंटर और समर में जब ओनली वाटरिंग करते हैं तो वो लिमिटेट करना होता है हमें से स्वाइल को चेक करके वाटरिंग करना होती है स्वाइल में इस तरह से नमी है तो वाटर को इसकी कर दिजिए अगर स्वाइल आपको ड्राय दिख रहे तो आप उसमें वाटरिंग कर दिजिए अब इसकी जो में ग्रोथ का राज है फ्रेंट वह है कॉम्पोष्ट जब मैंने इसी रिपोर्टिंग किया था तो अच्छे से इसमें कॉम्पोष्ट एड किया था जब आपको मैं हर तरब से दिखाऊं तो बहुत ही अच्छी ग्रोथ करके यह आया है और बहुत प्यारा लुक दे रहा है इस तरह से जब भी भी स्वाइल मिक्षर बनाएंगे उसमें कॉम्पोष्ट एड करना बहुत ज़्यादा जरूर करेंगे जो कॉम्पोष्ट मैंने बताया उनमें से कोई सभी कॉम्पोष्ट एड करके स्वाइल की गुडाई कर देंगे और टाइम टाइम से वाटरिंग करते रहेंगे तो प्लांट बहुत अच्छे से ग्रोथ करेंगा देखी मेरा प्लांट कितना है इसे फाइप मांथ ह कुम्पोष्ट करेंगे तो प्लांट बहुत अच्छे से ग्रोथ करेंगे उसके बाद में आपको बताऊँ इसका प्रोपोगेशन कैसे होता है मैंने तो यह प्लांट नर्शी से परचेज किया था क्योंकि आसपास में मुझे प्लांट कहीं दिखा ही नहीं था तो मैंने इ लेकिन इस प्लांट को कटिंग से भी ग्रो किया जा सकता है देखिए इस तरह से ब्राउन कलर की स्टेम होती है तो आप अगर इसकी कटिंग लगाते हैं 5-6 की कटिंग रहनी सीजम ने या फिर जनवरी फरवरी के महीने में इसकी कटिंग करना चाहें तो इसली यह ग्रो हो सबी को फॉलो करेंगे तो प्लांट आपके गार्डन में बहुत हैल्दी ग्रोथ करेगा देखिए कितना ज्यादा है खूब सूरत है गुड लुकिंग है और कलर फूल है तो इस तरह से जो भी टिप्स मैंने बताए हैं यही सीक्रेट है इस प्लांट के हैल्दी ग्रोथ का इस तरह से यह हेल्दी ग्रोथ करके आपके गार्डन की ब्यूटी बढ़ाएगा तो यह थी इसकी कंप्लीट केर इसके हेल्थ का राज मुझे एकिने आप लोग को पसंद आएगा पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों से शेयर कीजिएगा और चैन राज शेयर किसी बढ़ाएगा पसंद आएगा्ट